बोलिये संकर भोले नाथ की जये संकर भगवान के प्रिय भगतों आप सभी को सादर प्रणाम एक भजल जवान म्यूजिक कंपनी के माध्यम से प्रस्तुत है जो एक अलग अंदाज में है अब की बार भगतों ने ये तै किया संकर भोले नाथ जैसे अभी अभी थोड़े दिन पहले आपने प्रणामंत्री मोदी जी को दोबारा से प्रणामंत्री की कुर्शी पर बिठाया है किसी परकार से हमारा भी कल्यान कर और तेरी कावड लेने आये है तो मन में इच्छा बहुत लाये है ये भोले नाथ हमारी इच्छाओं को पूरा कर दे अब की बार हमें भांग नहीं पीनी है हमारी जो मन की मुरादे है वो सभी कावडियों की पूरी होनी चाहिए और किस परकार से हाथ जोड के विंती करता है क्या कहता है सिव संकर भोले नाथ से सुनिये प्रियगतो बोले बाबा यब के मरकत कर मेरे रोजगार में इसी लिए तेरी कावड लेने आया हूँ हरी द्वार में इसी लिए तेरी कावड लेने आया हूँ हरी द्वार में केदार नात में जामोदी ने तेरा द्यान लगाया था ओव नमाशिवाय का मंतर बैठ कुफा में गाया था मोदी तैखुस ओबोले तन चमत कारत दिखलाया था सारी दुनिया जाने मोदी फिर पी एम बनाया था सारी दुनिया जाने मोदी फिर पी एम बनाया था एक चाय वाला भी बिठा दिया तने दिली के दरबार में महारत मा का ढंका जिसने बजा दिया संसार में इसी लिए तेरी कावड लेने आया हूँ हर द्वार में आठ साल के एक बालक ने करीत पश्या वहारी है योगी आदित नाथ भी बोले बन गया तेरा पुजारी है यूपी का सी एम बना दिया योगी जी ब्रमचारी है सब का नंबर आलिया भोले अब कै मेरी वारी है कम ते कम मंत्री बनवा दे योगी की सरकार में मेरे भी अच्छे दिल आ मैं बैठा हूँ इंतजार मैं किसी लिए तेरी कावड लेने आया हूँ हर द्वार मैं अंबानी परिवार को भोले तेरा भक्त बतला में हैं बारत के पैसे वालों मैं नंबर वन पै आ मैं हैं देश के राख्षक भौजी बोले तेरा ही ध्यान लगावे हैं वाली वुड के कई एक्टर बंबं भोले गावे हैं मैं भी बंबई में दीखूं दर में दर के किरदार मैं पीछे ना रहना चाहूं इस दुनिया की रखतार मैं पर इसी लिए तेरी कावड लेने आया हूं हरी द्वार मैं मने सुन्या तूने जो भगतों के बिगडे काम मनावे हैं सब का पेट भरे अनदाता वो तेरा ही ध्यान लगावे हैं मैं कावड लेने आया हूं तेरी दिप धजा लहरावे हैं अब तो मेरी भी सुद लेले क्यों इतना कड़ खावे हैं ये भी वक्त बैठना चाहवे से वी आई पी कार मैं मेरा वी भोटू बोले फिर छपै रोज अखवार मैं इसलिए तेरी कावड लेने आया हूं हरी द्वार मैं बोले बाबा अब के मरकत कर मेरे रोजगार मैं इसलिए तेरी कावड लेने आया हूं हरी द्वार मैं इसलिए तेरी कावड लेने आया हूं हरी द्वार मैं बोले बोले बाबा यब के वरकत कर मेरे रोजगार में इसी लिए तेरी कावड लेने आया हूँ हर द्वार में